नमस्कार प्रिविद्यारतियों आज हम भूगल टेक्टिकल के अंतरगत आज अतिमेटपुन एक सर्वेक्षन उपकरण के बारे में अध्यन करने वाले हैं उस उपकरण का नाम है क्लाइनोमीटर इस उपकरण को बारतियों क्लाइनोमीटर के रूप में भी जाना दाता है क्योंकि इस उपकरण का या इस इस्टुमेंट का अविसकार सबसे पहले बारतियों सर्वेक्षन विबाग ने किया था यहने कि क्लाइनोमीटर का इसकार सबसे पहले भारतियों सर्वेक्षन विबाग के द्वारा किया गया इसी कारण इस इस्टुमेंट को भारतियों क्लाइनोमीटर की संग्या दी जाती है इस उपकरण को टेंजेंट कलाइनोमीटर की गूप में भी संबोधित करते हैं क्योंकि इस उपकरण के अंतरगत टेंजेंट विडियो को पढ़ा जाता है इस कारण से इस उपकरण के माध्यान से अपक्षाकरत कुछ दूरी परिष्टित इस्तानों की उँचाई का या उँचाई की गणना की जाती है उँचाई का आकलन किया जाता है यानि क्या सकते हैं कि उंचाई ग्याद करने के लिए इस क्लाइनोमिटर का या भारती क्लाइनोमिटर उपकरण की सब ज़्यादा उप्योगीता से दित मालने चाहती है अब आगे पढ़ते हम जो भारती क्लाइनोमेटर उपकरण हैं उसके सरंचना के बारे में हम लोग हद्यन करते हैं कि उस उपकरण में क्या-क्या चीज हैं one by one बात करते हैं या कैसे सकते हैं कि इस इस्ट्रुमेंट के पार्ट से बारे हम वध्यन करते हैं। यह आपके सामने एक इस्ट्रुमेंट पढ़ा हुआ है। इस instrument को ही क्लाइनोमीटर ग्रूप में जानते हैं यह instrument लगबग 20 से 22 cm लंबा है यह इसके parts की बात करते हैं तो सबसे पहला जो parts है उसको गहेंगे अपन आधार प्लेट ग्रूप में जानते हैं यह जो आपकी दिख रही हैं यह आपकी एक आधार प्लेट हैं ठीक है आधार प्लेट की जो लंबाई है लगबग 20 से 25 cm है और चुड़ाई लगबग 2 cm को बिच में वहती हैं इस आधार प्लेट के निचे तीन जो बटन दिख रहे हैं आपको एक दो जो तीन बटन जो दिख रहे हैं यह वाल देख लें यह हाती दात के बनों होते हैं यह क किया सकते हैं क्योंकि इसको जब अपन कागेश पर गुमाते हैं तो इनके दोरा जो है हिलाने पर सीट बिलकुल खराब नहीं होती है हाती दात या अधातू का बढ़ा होता है जो सीट से तोड़ा सा उपर होता है यह आधार प्लेट के निचे लगी होती है उसके बाद में इस आधार प्लेट के जो उपर आईगी उपर वाले बात कर रहे हैं यह आएगी एक पीतल की छड़ा आती है यह दिख रही है इस पीतल की छड़ के बीचो बीच यह दिख रहा है आपको इस बीचो बीच में एक लेवल नलिका लगी होती है जिससे अपन ने देखा होगा स वा लेवल के लिए ही काम आती है लेकिन इसको लेवल करने के लिए इसे यहनतर के जो ब्रास के जो बनी हुई है इसके पास में यह देख रहे हैं आप यह जो एक स्क्रू देख रहे हैं इस इस्क्रू को हम लेवलिंग स्क्रू करूब में जानते हैं इसके द्वारा ही इस instrument को level किया जाता है यह चीज रोड़ा द्यान रखेंगे आप कि level के लिए आप ऐसा है ऐसा नहीं करेंगे आप इस screw के माधियम से इस भारती क्लानोमेटर के इंतर को level करते हैं इसको बोलते हैं level screw उसके बाद करें इस चैन्तर में दो चीज कोब रहाती हैं मिएhmen आइवेन और एक उती अब्जेक्टवल अपर अपण अब्जेक्ट वन लाए आइवेन में आइवेन के उपर यह आपको हल्का सा च्छेट दिख रहा होगा इसे बोलते हैं आई होल के रूप में से समधित करते हैं और यहीं से हम अब्जेक्ट देखते हैं और लेकिन इसके पूरा पार्ड को कहते हैं अपन द्रश्च फलक के रूप में इसे जानते हैं और यह होता है आपका आपजेक्ट वन इस अब्जेक्ट वेन और आईवेन को लंबवत रूप में दिखाने के लिए या उसको इस्तिर करने के लिए इस सिट्रमेंट में दो आलंवन लगे होते हैं यह देख रहे हैं इसे कुन हो को लुक्त कड़ेन लाने के लिए ये आनम लाने के लिए ये यह इसलिफ कंचे लिए खम लगा हो सकते हैं इस इसमें सबसे important बात यही है, object 1 का जो पार्ट दिख रहा हैं आपको, इसमें जो दो पार्ट दिख रहा है, एक तो पर दिख रहा है, एक दिख रहा है, इस से left वाले पार्ट पर जो बाये वाले पार्ट दिख रहा है, बाये वाले पार्ट पर डिगरी अंकीत होती है, क्यों हो अधिक्तम वेल्यू 22 डिग्री तक पड़ सकते हैं, कितने 22 डिग्री अधिक्तम वेल्यू की बात करते हैं हम तो 22 डिग्री तक की वेल्यू पड़ सकते हैं, ये जो आपको दिख रहा है डिगरी वड़ा बांट, दीद करें आराम से इसे रिए अधिर तिख राहा है, 22 डिगरी वड़ा, और ये 22 डिगरी यहान है थोड़ा से निचा हैarm, सुन्य होगा, और नीचे आएंगे वाफिस दो चार चेकर के ये 22 दिक चला जाएगा इस प्रकार स्वति है जैसे यह आपकी यहाँ पर आपका सुन्य है यहाँ रेसे से बढ़ हुए यहाँ ता 20 और दो बढ़े चाहिए शेम चीज आपिस यह उता माइनस वाड़ा यह उता प्लस वाड़ा कि मलब नीचे और उपर का दोनों को कोण पर सकते हैं पर उचाहिए द्यान रखें आप लेकिन इसका जो राइट सेट वाला जो दिख रहा है कोलम आपको यह वाला बाट दिख रहा है यहाँ पर नेचुरल टेंजेंट वेल्यू बढ़े बते गई हैं टेंजेंट इस यंत्र में सबसे ज़्यादा जो पढ़े जाती है पॉइंट चार पढ़े जाती है कि पढ़ेंगे पॉइंट चार अधिकतम वेल्यू पढ़ते हैं टेंजेंट वेल्यू अधिकतम वेल्यू की बात कर रहा है तो पॉइंट चार पढ़ते हैं और नियूंतम की बात करते पॉइंट जीरो जीरो पांच अब इसके पीछे कुछ लगाता नहीं बिस टेंजर वेल्यू को अपन ऐसी बोलेंगे पॉइंट चार और पॉइंट जीरो जीरो पांच यह होती है सबसे नियुंत वेल्यू पढ़ते हैं और अधिकतन क्यूंत करते तो पॉइंट चार वेल्यू इसमें पढ़ी जाती है उसके बात में यह आपको कुछ फ्रेम देखके ही है इसको बोलते हैं तो सरकर वा फ्रेम इसको अपन ऊपर भी गुमा सकते हैं और नीचे भी गुमा सकत कि इसमें हैं दो सबसुए से मैंत्रपुन है एक होता है उन्ने यन कोंड और एक होता है अवनमन कोंड उन्ने न कोण और फरक होता है यह देखें गर का सा जैसे महलूं यह आपका जिरूर्म से एट हैं अब इस आय होंसे देख रहे हैं जब आम कोई ऑब्जेक्ट जाएगा उच्छे की तरब जाएगा तोड़ा से एक चितर के दवारा समझें आप इसको जिसे यह अपनी आख है और यहां पर यह इस्टुमेंट लगा हुआ है और यह आपका अब्जेक्ट जब आप इस प्रकार जाएंगे और यह ऑ गापके यह जो चीजस आ रही है यह जो कौन बन रहे हैं वो क्या कौन बनेगा उन्नe य कौन बनेगा क्या बनेगा उन्नe यनक और उन्नE और कोểंगरें जी बोलते एंगल ओफ ऑफ एलीवेशन की जब बना रहे हैं इनका बीसक ज़ारा है और मा लोग यहां से कोई निच्चे बढ़ चीज है अब यहां से बढ़ेगे हम यह बढ़ा जीगा तो यह जो कूण बढ़ेगा इसे कहेंगे अवर नमन कूण क्या कहेंगे अवर नमन कूण और अंग्रेजी बासा में एंगल आफ डिप्रेशन कई बार प्रोचा आच चुका है कि एंगल आफ एलेवेशन क्या चीज है और अउपर वाला कौण होगा वो उन्ने अन कौण या एलेवेशन कौण कहांगे और निच्चे वाला कौण अवर नमन कौण इसे एंगल आफ डिप्रेशन के रूप में से जानते हैं और यह जो लाइन बन रही है आपकी कौण तो कहते हैं उन्ने अन कौण लेकर यह लाइन और यह लाइन जो बनती है आपकी इससे बोलते है लाइन आफ कौण आफ कौण वर्शन क्या कहते हैं लाइन आफ कौण वर्शन के रूप में से समझेते हैं स्यम चीज़ ज्यान दे आप इसको यह वाड़ा कॉन आ रहा है उन्हें कॉन और यह वाड़ा कॉन होगा अब नमन कॉन और इसके जो लाइन जो बंड़े हैं इसे बोले लाइन ओप कॉली मोशन करूप में से संभाधित करते हैं इस यंतर के दोवारा हमने कहा कि इससे उचाई घ्याद किये जाती है तो उचाई घ्याद करने का एक सिंपल जस्त रहें वी आई किसो तो अपड़ लिख देते हैं वी, आ y, बराबर, टेन्द ठीटा, जो tangent value की बाद, मैं में बता हैं, कि इसमें tangent लेश्बलो asked आराम से पड़ सकते हैं, tangent value की plus, distance, यहाँ से, इसकी कितनी distance है, distance plus minus, h i, h i means height of instrument, आपने क्या करना एक आपको इस इस्टुमेंट से लेखा आई खोल से यहां पर आपका ओब्जक्ट में है यहां से आपने डीडिंग पड़ी है इस प्रकार से यह चल रहा है और इस अब्जेट को देखने पर यह जो आपको दागा दिख रहा है आपका दागा के किनारे या दागा के बिल्कुल पेरल आपको अब्जेट दी जाएगा और यहाँ पर आपको रोग देना है और यहाँ से अपने को टेंजेंट विल्यू पढ़नी है और यहाँ पर अपने लिख प्लस यहां से अपन जो भी अब्जेट को देखा उसकी दरातल की अपन को दूरी मापनी है पांदस मीटर जो भी आई वहां लिग दिया अब यहां प्लस माइनस है प्लस गेर माइनस है जब उपर होगा प्लस होगा और निचे होगा तो क्या हो जाएगा मैस हो जाएगा यह चीज त्यान रखनी है आपको तो उसमें यह इस्ट्रुमेंट का हाइट आ रही है इसको फि ऊचे ग्या थो जाएगे अपड़ो यह था आजका जो टोपिक ही भारती क्लाइनोमीटर जिसका भिसका भारती सरवेक्षण विबाग के द्वहा किया गया इसे करणड़ से भारती क्लाइनोमीटर ग्रूप में भी जानते हैं उसे इसमें टेंजेंट वे़िव उने करण से टेंजेंट क्लाइनोमेटर की संग्या भी दी जाती है इसे यंतर की द्वारा अबजेट की जो उचाई है वो ग्याद करने में मोज़ादा प्योगिता होती है तेंक्यू वेरी मॉच